ध्यान से देखना, ये क्वेश्चन भी हालांकि कर लिया था, मैं दोबारा मिटा देता हूं और इसको आज पूरे फॉर्मेट के साथ हम कर लेते हैं। ध्यान से एकदम करना है आपको। ये क्वेश्चंस आने के चांसेस ज्यादा बनते हैं debenture वाले के, और पूरे पंद्रह नंबर सोलह नंबर का नहीं, पॉइंट्स में क्वेश्चंस आता है तो दे देता है एक पॉइंट। कहता है एक्स लिमिटेड ने पांच हजार debenture जो था सौ रुपए का एक आउटस्टैंडिंग, मतलब हमारे पास ना टोटल पांच हजार debenture हैं। ये मेरा टाइमलाइन है और इसको ऐसे समझना जैसे मैं बताता चाहूं, यानी साल के शुरुआत में मेरे पास कितने debenture है, पांच हजार। किस डेट पे सर, एक चार। पांच हजार रुपीस है क्या नंबर है बता दो एक बार, नंबर है ये, ठीक है। अब जैसे ही आगे बढ़े, क्वेश्चन कहता है they interest paid half yearly June and December, यानी एक तो मैं यहां पेमेंट करूंगा और एक कुछ यहां पेमेंट करूंगा, यानी जून में एंड दिसंबर में इंटरेस्ट का पेमेंट होगा। और ये आ गया सर इकतीस तीन। बताइए अब आगे क्या कहता है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन कहता है कि the company is not maintaining the sinking fund. Sinking fund की भी हम बात करेंगे, सिंकिंग फंड है नहीं तो सिंकिंग फंड नहीं है तो डीआरआई का कोई चक्कर ही नहीं है। redemption of debenture एक चार दो हजार बारह को द कंपनी परचेज पांच सौ debenture 95 cum interest, यानी सर कंपनी ने स्टार्टिंग में ही debenture खरीद लिए और अभी कितने खरीदे यहां पे, पांच सौ खरीद लिए। और ये कितने के खरीदे पता है, 95 cum interest. तो साहब इससे पहले की अगर मैं बात करूं कहानी में, तो इंटरेस्ट का जो पेमेंट रहा होगा ना इससे पहले, वो कब रहा होगा, इससे पहले इंटरेस्ट का हमने पेमेंट किया होगा लास्ट टू लास्ट कब किया होगा सर, इससे पहले इंटरेस्ट पेड किया होगा मैंने, क्योंकि अप्रैल है, अप्रैल से पहले क्या होगा हमारा दिस, दिसंबर, यानी हमने पहले दिसंबर में पेमेंट किया होगा, फिर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई में जून में करता, लेकिन नहीं किया। तो दिसंबर के बाद जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल हमने कब खरीदा इसका debenture, कित, कितने तारीख को, एक अप्रैल को। तो जो तीन महीने तक इसको तो इंटरेस्ट मिला होगा या नहीं मिला होगा, तो तीन महीने का इसको इंटरेस्ट मिलता, इंटरेस्ट तो मिलता ही, लेकिन मिलता कब, जून में, लेकिन नहीं मिला होगा। तो इसका मतलब इसका इंटरेस्ट जो आउटस्टैंडिंग रहा होगा वो इंटरेस्ट रहा होगा कितने महीने का, थ्री मंथ का। पूरा पहले क्वेश्चन का सिनेरियो समझते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। समझ में आया? आगे कहता है एक दस को 2012 को कंपनी परचेज 600 debenture 90 एक्स debenture, यानी सर कब कंपनी का फिर से मन जागा और एक दस कुछ यहां पे बीच में एक दस 2012, डेट का मेंशन नहीं करते हम ज्यादा क्योंकि पुरानी नई किताब हो सकती है आपके पास। इस दिन कंपनी ने एक और फैसला लिया और एक और फैसला लिया कि भैया हम क्या करने वाले हैं, इस debenture को और खरीदेंगे, और यहाँ पे debenture कितने खरीदेंगे, 600, लेकिन यहाँ पे जो debenture खरीदेंगे उसका कीमत कुछ और ही होगा, वो होगा 90, लेकिन जो 90 होगा वो वाला कौन से वाला होगा आपका, एक्स इंटरेस्ट, वो एक्स इंटरेस्ट। यहां पे जो इंटरेस्ट की लड़ाई होगी ना, क्योंकि जून में तो मिल गया होगा उसको, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर की तो बात ही छोड़ दो, अक्टूबर दसवां महीना होता है, तो जून के बाद जुलाई का पैसा नहीं मिला, अगस्त का पैसा नहीं मिला और सितंबर का पैसा नहीं। यहां भी इंटरेस्ट अगर ड्यू बात करें तो तीन महीने का इंटरेस्ट पेंडिंग रह जाएगा, ठीक है। इमीडिएट कैंसिलेशन और इंटरेस्ट फॉर इमीडिएट कैंसिलेशन के लिए किया गया सभी debenture, ऊपर वाला भी क्या है, इमीडिएट कैंसिलेशन है या नहीं है, पिचानवे, हाँ वो भी इमीडिएट कैंसिलेशन। तो मजे की बात हो गई कि यहाँ पे ऑन debenture वाला कोई पंगा ही नहीं आएगा। You are required to record the payment of interest 30 June 31 December, payment की भी एंट्री करनी है, परचेज एंड कैंसिलेशन की भी debenture की करनी है, और इंटरेस्ट ड्यू की भी करेंगे यहाँ पे। अब मुझे एक बात बताइएगा, अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं, ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं तो यहां से यहां तक का इंटरेस्ट पूरा एक लास्ट में हम ट्रांसफर भी करेंगे ना, ड्यू पेड इंटरेस्ट, तो जो हम ट्रांसफर करेंगे इंटरेस्ट में काफी सारे वेरिएशन आ गए। यहां से यहां तक अगर मैं इस डेट पे देखूं तो मेरे 5000 debenture थे, लेकिन एक दिन बाद ही मेरे 5000 नहीं बचे क्योंकि 500 खरीद लिए, 4500, 4500 का ब्याज यहां से यहां तक अगर मैं जून तक की बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ मैं 4500 का ही ब्याज पेमेंट करूंगा, क्योंकि 500 तो गए। और जून से लेके फिर अक्टूबर तक की बात करूं तो फिर जो ब्याज निकलेगा वो अलग निकलेगा, क्योंकि फिर 600 निकल जाएंगे हमारे। तो मैं अभी इस इंटरेस्ट पे भी आऊंगा, पहले basic basic simple simple interest कर, एंट्री कर लेते हैं, फिर इंटरेस्ट को भी देख लेंगे बड़े सिंपल तरीके से।
इंटरेस्ट के लिए मैं अलग से एक पेज लेके कैलकुलेशन कर दूंगा, ठीक है। ये चलो फॉर्मेट, इसके अंदर ज्यादा एंट्री है नहीं ऑन debenture वाली, तो यहाँ पे बेसिक एंट्री होगा सिर्फ। क्या होगा हमारे, पहले 500 debenture खरीद लो, 500 debenture, सारे debenture कितने परसेंट, 10% वाले थे, तो कैंसिलेशन कर रहे हो तो क्या होगा, 10% सीधा debenture, 500 तो कितने कैंसिल हो गए, 50,000। और यहाँ का इंटरेस्ट अब देखना पड़ेगा आपको, इंटरेस्ट तो सर जो इंटरेस्ट ऑन debenture पे है तो इंटरेस्ट कितना बनेगा, 3 महीने का ही ड्यू है तो पचास हजार, पचास हजार पे देखा जाए तो 10% इंटू कितने महीने का, थ्री बाय ट्वेल्व, बारह सौ पचास, समझ रहे हो। अब 1250 का इंटरेस्ट है और आपका cum interest है, तो आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट बना था जो आप उसको पेमेंट करने के प्रॉमिस कर रहे थे, दैट इज 95 इंटू में 500 आपने बोले मैं तुझे दूंगा और इसी में ब्याज जुड़ा हुआ है, मैं तुझे दूंगा 47,500। आपने कंपनी को बोला अपने debenture होल्डर का, भाई मैं तेरे को इतना पैसा दूंगा जिसमें तेरे 1250 का तो ब्याज ही कट रहे हैं, तो तेरा जो मैंने debenture खरीदा है ना वो मैंने खरीदा है तेरा debenture 46,250 का। देखो तो जो एंट्री करूंगा यहां पे interest, sorry hmm, interest on debenture, तेरा debenture बनता है 1250 और मैं बैंक से जो पेमेंट करने जा रहा हूं दैट इज बैंक से पेमेंट करूंगा मैं छियालीस नहीं सैंतालीस पाँच सौ, और जो मेरा प्रॉफिट हो जाएगा यानी कैपिटल रिजर्व, इसको ऐसे भी कर सकते हो दो एंट्री में, मैं दो एंट्री में कुछ कम है तो दो एंट्री में भी कर देता हूं, टू कर दोगे प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन, ठीक है ना। प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन कितना होगा, क्योंकि आपने छियालीस दो सौ पचास का सामान खरीद लिया पचास हजार वाला, यही होगा ना, छियालीस दो सौ पचास का सामान खरीद लिया पचास वाला, तो सैंतीस सौ पचास का आ गया, और जितना भी प्रॉफिट हुआ साल में इकट्ठा लास्ट में मैं भेज दूंगा। मैं यहां से बढ़ता गया, यहां से बढ़ता गया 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 बढ़ता गया, यहां मुझे रुकना पड़ेगा। जून में इंटरेस्ट देना है तो इंटरेस्ट जून में अगर देना है तो मैं लिखूंगा इंटरेस्ट ऑन debenture और टू, पहले debenture होल्डर कर लेते हैं, कितना देना है हमें इंटरेस्ट। यहां से यहां तक अगर कैलकुलेट करें तो हमें जो इंटरेस्ट का ड्यू होगा, जो ड्यू की मैं बात करूं तो ड्यू तो बाद में कर देंगे, पहले पेमेंट ही करते हैं, ड्यू इकट्ठी एंट्री करेंगे, ठीक है। मैं पेमेंट बताऊं, पेमेंट कितना करेंगे हम, टू बैंक कर देंगे यहाँ डायरेक्ट, है ना, टू बैंक कर देंगे। तो सर बैंक में पेमेंट कितना होगा, कौन बता सकता है बताओ। जो पेमेंट होगा वो छह महीने का इंटरेस्ट का पेमेंट जाएगा और छह महीने का जाएगा, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। छह महीने का इंटरेस्ट का जो पेमेंट जाएगा ना वो पचास हजार पे कितने हमारे थे, पांच हजार, पांच हजार इंटू सौ, इसके ऊपर तो तीन महीने का निकलेगा, या नहीं तीन महीने का नहीं, पचास हजार पे नहीं होगा ये, इस पे सीधा, क्योंकि पांच सौ तो घट हट ही गए और जो पीछे का था उसको पेमेंट भी हो गया, तो सिर्फ मेरे पास debenture बचे कितने, फोर्टी फाइव हंड्रेड इंटू सौ, इस पे पूरे छह महीने का पेमेंट होगा, दैट इज हमारा टेन बाय हंड्रेड और इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व, क्योंकि कैंसिल हो गया है। पैंतालीस सौ इंटू सौ, सौ इंटू सिक्स डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, बहुत ज़्यादा हो गया तो दो लाख पच्चीस हजार यही आ रहा है। हाँ सौ रुपये का एक है ना, तो पैंतालीस सौ इंटू सौ into ten percent divided by बारह इंटू सिक्स, बाईस पाँच सौ आएगा, एक जीरो एक्स्ट्रा आ गया, ठीक है। अब हम फिर से चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए, फिर रुक गए हम। अब फिर हमें debenture खरीदना पड़ेगा, तो अब जब हम खरीदेंगे इंटरेस्ट यहाँ debenture, तो क्या एंट्री करेंगे भैया, फिर से करो टेन परसेंट debenture को डेबिट, लेकिन अब की बार छह सौ है तो साठ हजार करो डेबिट, और फिर इंटरेस्ट को डेबिट करो। सर अब यहाँ का इंटरेस्ट निकालोगे ना आप यहाँ पे, तो यहाँ वाले पॉइंट का इंटरेस्ट मैं इसको तो अलग ही, इसको डिलीट मार देता हूँ, ठीक है, ये तो पता चली गया। यहाँ का जब इंटरेस्ट निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, हमने आपको नब्बे का प्रॉमिस किया है, और रहा बात इंटरेस्ट का तो साठ हजार, साठ हजार क्योंकि छह सौ और दस से सौ से मल्टीप्लाई करो साठ हजार, तो दस बटे में सौ, और कितने महीने थ्री बाई ट्वेल्व, तो कितने हो गए पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ का ब्याज। और आपका debenture का अमाउंट कितना होगा साहब? साहब जो debenture का अमाउंट है वो मैंने प्रॉमिस किया है नब्बे इंटू में छह सौ, यानी फिफ्टी फोर थाउजेंड, जो मैं आपको टोटल पेमेंट कर, कर सकता हूं अपने हिसाब से। चौवन हजार तो मैं आपके debenture के दूंगा, पंद्रह तो ये पचपन हजार पांच सौ का पेमेंट करूंगा। तो ऑन debenture में आ गया पंद्रह सौ, और टू बैंक से मैं कितना पेमेंट करने के लिए तैयार हूं, पचपन हजार, और बाकी चले गया प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन। तो हमने खरीदा उसका debenture मात्र चौवन हजार में, साठ हजार का, तो छह हजार चल गया। यहां तक देखो कोई दिक्कत। फिर इसके बाद हम आगे बढ़ते जाएंगे, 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 फिर पेमेंट करना होगा debenture को। लेकिन नाउ अब हमारा जो है, क्योंकि बीच में फिर debenture गायब हो गए, तो अब जो हमें यहां से यहां तक का debenture अगर आप एरिया 600 गायब हो गए हैं तो 4500 में से अगर 600 चले ही गए तो 3900 पे इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ेगा। तो जो अब मैं इंटरेस्ट की पेमेंट करूंगा, इंटरेस्ट टू बैंक कितने पे करूंगा मैं, 3900 और दो जीरो और ten by hundred, ten percent into में कितने, सिक्स बाय सॉरी कितने महीने हो गए यहां से यहां तक, जून से दिसंबर में कर रहे हैं ना पेमेंट, तो सिक्स बाय ट्वेल्व, तो कितने बन गए उन्नीस हजार। इंटरेस्ट का मेन इसमें है कंपाउंड, मतलब कमाल, बच्चे गलती करते हैं, और ये और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा जब हम इन्वेस्टमेंट पर्पज से करेंगे, तब तो इंटरेस्ट हमें अपने वाला भी निकालना पड़ेगा। ठीक है, हम्म, पेमेंट है ये, इंटरेस्ट कैलकुलेशन नहीं है, पेमेंट, क्योंकि उसको पिछला पेमेंट दिसंबर में मिला होगा, फिर हम जून में पेमेंट करेंगे, तो जून में जो होंगे वो पा-, पच-, पांच हजार तो आ नहीं सकते क्योंकि पैंतालीस, पा-, पांच सौ तो बीच में हटा दिए, तो बाकी पैंतालीस सौ बोलेंगे हमारा ब्याज, हमारा ब्याज, तो मैं थोड़ी बोलूंगा कि इस बार तीन महीने का दूंगा, तो वो बोलेगा भैया मेरे को मिला ही कहाँ, पिछले महीने तो आउटस्टैंडिंग छोड़ दिया था आपने साल में, तो छह महीने का ही जाएगा। अब यहाँ पे अगली एंट्री करते हैं सारे इंटरेस्ट को कैलकुलेट करके, और प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन को हम कैपिटल रिजर्व में भेज देते हैं। तो profit on cancellation to capital reserve कितना जाएगा, profit on cancellation to capital reserve, देखो सैंतीस सौ पचास यहाँ और, अ, छह हजार यहाँ, तो सैंतीस यानी नाइन सेवन।
इकट्ठी एंट्री कर दी मैंने लास्ट में। ये ये वाली एंट्री कब है सर? ये वाली एंट्री एक चार को है। सर ये एंट्री कब है? ये एंट्री तीस छह को है। सर ये एंट्री कब है? ये है सर इकतीस बारह को, नहीं एक दस को, इकतीस दस है, एक दस है, एक दस को है ये वाली एंट्री। ये कब है सर? इकतीस बारह को है ये। सर ये वाली कब कर रहे हो? इकतीस तीन को कर रहे हैं, ठीक है। अब और कौन सी एंट्री होगी भैया? इंटरेस्ट जो पी एंड एल में भेजोगे। अब बताओ पी एंड एल में कितने इंटरेस्ट जाएँगे सर? पी एंड एल में इंटरेस्ट अगर मैं यहाँ पे बताऊँ तो आप ध्यान से देखना पी एंड एल में कौन कौन सा इंटरेस्ट जाएगा। पी एंड एल में सर इंटरेस्ट जाएगा, एक तो ये वाला इंटरेस्ट जाएगा और एक ये वाला इंटरेस्ट जाएगा, एक ये वाला इंटरेस्ट जाएगा, एक ये वाला इंटरेस्ट जाएगा। सारा इंटरेस्ट चला जाएगा ना पी एंड एल में। तो, तो कितने इंटरेस्ट हो गए सर? बारह सौ पचास, बाईस पाँच सौ, पंद्रह सौ, उन्नीस पाँच सौ, तो ये आ गया चौवालीस हजार सात सौ पचास। तो आपकी एंट्री होगी statement profit and loss, interest on debenture debit करोगे टू, मैं थोड़ा सा साइज छोटा करने जा रहा हूं, टू क्या स्टेट, अरे उल्टा हो गया, statement, statement profit and loss to interest on debenture चौवालीस सात सौ पचास, चौवालीस सात सौ पचास। ये एंट्री आपकी हो गई लास्ट। ये अब जाके क्वेश्चन हमारा हो गया एंड। चौबीस हजार पांच सौ, उन्नीस हजार पांच सौ। ये आपका क्वेश्चन नंबर था आपकी किताब का चौबीस है, ठीक है ना। और ऑनर्स का जो भी देख लो आप, सारी एंट्री अब जैसे मैच करोगे ना, क्योंकि हमने बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट कर लिया है तो अब हमें स्टेप भी पता चल गए, अब एंट्री बिल्कुल मैच होना चालू हो जाएगा आपका सारा का सारा। फिर उसमें कंफ्यूजन नहीं होगा सर ये कैसे आया। पहले तो सिर्फ हमने निकालना कैलकुलेशन ही सीखा था। ये हटा देते हैं यहाँ से, बच्चे सोच रहे होंगे दस मिनट बाद स्टार्ट होगा। यहां तक हर स्टूडेंट को क्लियर है? क्लियर है? अब इसके ना काफी सारे क्वेश्चंस दे रखे हैं नई बुक में। अब एक ये भी क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपके बुक का पच्चीस क्वेश्चन ही है, ठीक है ना।
पच्चीस के बाद छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, यानी मैंने देखो तीन क्वेश्चन कर दिया, पच्चीस होमवर्क में दे रहा हूं, छब्बीस ऑलरेडी कैलकुलेशन कर चुके थे अलग अलग, छब्बीस भी होमवर्क में दे रहा हूं और सत्ताईस भी होमवर्क में दे रहा हूं। मेरे ख्याल इसके बाद लास्ट ही है, एक अट्ठाईस है, अट्ठाईस और ये सेम ही तो नहीं है, अट्ठाईस और छब्बीस सेम तो नहीं है, चार सौ debenture है, हाँ अमाउंट भी गिवन है, ठीक है। तो ये मैं आपको चार क्वेश्चन होमवर्क के लिए, कितने क्वेश्चन हो गए, चार क्वेश्चन आपका होमवर्क।